ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा.
Neeraj Vinod Bhurani's Spacecraft Interiors, Your Space, Our Craft. Experienced and professional team. No hidden charges. Luxurious designs. Spacecraft Interiors, Your Space, Our Craft.
उल्हासनगर की जो धोखादायक बिल्डिंग्स है, उस मुद्दे के लिए मैं कल, मैं और हमारे आर्किटेक्ट उल्हासनगर के भूषण रूपानी जी मेरे साथ में थे। कल यूडी डिपार्टमेंट में गए थे। जो उल्हासनगर के धोखादायक बिल्डिंग है, लास्ट ट्यूसडे को मैं और मेरे साथ में हमारे बीजेपी के जिला अध्यक्ष जमनू पुरस्वानी जी, राजेश वदरिया जी, बालाजी किनीकर जी, हम लोग लास्ट ट्यूसडे को यूडी डिपार्टमेंट में गए थे कि जो धोखादायक बिल्डिंग है उनका जो GR है जल्द से जल्द आना चाहिए। तो उन्होंने उन्होंने हमें कल के लिए बुलाया था। तो कल हमने यूडी डिपार्टमेंट में मिस्टर गागरानी साहब से मुलाकात की और उनसे पूरा GR के बारे में हाल हवाला लिया। उन्होंने कल हमें आश्वासन दिया है कि ये दो चार दिन के अंदर GR निकल जाएगा। जो भी है आपका उल्हासनगर का धोखादायक बिल्डिंगों का मुद्दा, ये वीक के अंदर निपटना चाहिए, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया।
ये जो GR आने वाला है, इस GR में यानी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में उल्हासनगर वासियों को धक्के खाने पड़ेंगे, तब उनका काम होने वाला है। तो उसके
देखिए, हम, हमने ऐसी मांग की है कि उल्हासनगर में किसी को भी अगर Redevelopement करना है तो एक वन विंडो के अंदर Redevelopement होना चाहिए। मैंने खास करके chief minister, deputy chief minister से ये मांग की है कि क्या है कि इसमें उल्हासनगर में जो जितनी भी प्रॉपर्टियां हैं उसमें जो फ्लैट ओनर्स है, किसके पास दस रुपये वाली एग्रीमेंट है, किसके पास सौ रुपये वाली एग्रीमेंट है, किसके पास टैक्स पावती है या एमएससीबी बिल है, या किसी पे के पास डॉक्यूमेंट्स बरोबर से ना है, तो उसके लिए ये जो भी आज बिल्डिंग में रहने वालों के पास डॉक्यूमेंट्स है उसी को देखते हुए उसको रेगुलराइजेशन वन विंडो के अंदर होना चाहिए। ऐसा ना हो कि कोई रेवेन्यू डिपार्टमेंट में के पास जावे, कोई एसडीओ के पास जाए या कोई कारपोरेशन के पास जाए। उसके लिए स्पेशल एक ऑफिसर होगा, एक कैबिन होगी जिसमें सिर्फ उल्हासनगर के रेगुलराइजेशन का मुद्दा, Redevelopement का मुद्दा वहाँ पे रेगुलराइज हो।
राष्ट्रवादी कांग्रेस की जिलाध्यक्ष पंचम कलानी जी ने कहा है कि अगर ये GR जल्दी नहीं आएगा तो राष्ट्रवादी कांग्रेस उल्हासनगर की रास्ते पे उतरेगी। आपका क्या कहना है?
देखिए, राष्ट्रवादी की अध्यक्षा, उसको ये मालूमात नहीं है कि हमारे चीफ मिनिस्टर आदरणीय एकनाथ शिंदे जी ने विधानसभा में डिक्लेयर किया था कि उल्हासनगर के लिए जो धोखादायक बिल्डिंग्स है उसको रेगुलाइज करने के लिए आज उन्होंने पास विधानसभा में पास किया है। सिर्फ GR निकलने का था, GR निकलने वाली थी तो उसको हमने, हमने चीफ मिनिस्टर साहब को यहाँ से कुछ डेलीगेशन लेके कहा था कि एक बार अगर GR निकलती है उसके पहले अगर हम उल्हासनगर के हमारे दो चार आर्किटेक्ट लोग अगर देख के उसको एक नज़र से राइट है या रॉन्ग है, ऐसा ना हो कि GR निकल जावे और उसके बाद में कुछ फॉल्ट्स रह जावे। इसके लिए हमने थोड़ा डिले किया। गणपति आ गई थी, गणपति, गणपति के बाद में श्राद्ध, अभी GR लगभग रेडी है। एनी मोमेंट सीएम साहब डिक्लेयर करके अनाउंस करके दे, दे देंगे, सब जगह पूरे उल्हासनगर में मिल जाएगी। रह गई बात, देखिए आज अढ़ाई साल यहाँ पे कांग्रेस एनसीपी की सत्ता थी। आज उनकी सत्ता होते हुए भी, उनके मंत्री होते हुए भी उन्होंने उल्हासनगर के लिए ये कभी नहीं सोचा कि उल्हासनगर के धोखाधड़ी का बिल्डिंगों का जो मुद्दा है उसको हम रेगुलाइज करने का मुद्दा पास कराए। आज हमने हमारी सत्ता आते ही हमने दो महीने के अंदर उल्हासनगर का मुद्दा लाया भी और पास भी करवाया। रह गई बात GR की, उनसे ज़्यादा फिक्र तो हमें है ना। आज ये हमने तो बार बार हमने हमारे पास करेस्पॉन्डिंग है। अभी जब भी देखिए कभी भी जो मुद्दा आता है वो सोचते हैं हमें क्रेडिट मिले। मैंने मनोज लासी का भी इंटरव्यू देखा, उसने जो जो बातें कही, चाहे मैंने पंचम कलानी का मुद्दा भी देखा, उसने जो जो बातें कही, उनको इस वक्त सिर्फ बात करने के सिवाय टीवी पे आने के लिए अगर कोई भी आदमी कैमरा लेके जाता है उनको जवाब देने के लिए उनके पास कुछ बचा नहीं है। मुझे ये बताइए, आज पप्पू कलानी को चौदह महीना हो गए यहाँ पे उल्हासनगर में, यहाँ पंचम कलानी भी यहाँ पे है, ओमी कलानी भी है, मनोज लासी भी है, राष्ट्रवादी के और लोग हैं। शहर के लिए क्या किया उसने? शहर के लिए कौन सा विकास किया है? शहर के लिए कौन सा मुद्दा उठाया है? इनकी सत्ता में होने के बाद में भी ढाई साल में एक कोई कार्य नहीं किया, सिर्फ बातें करते हैं टीवी पे, बड़ी बड़ी बातें, बड़ी बड़ी। अभी देखिए हमके साथ में तो हम ये बातों में तो फाइट नहीं करेंगे, हम अपना बिलीव करते हैं काम करने में। जिस तरीके से हम शहर में एक ही हमारा लक्ष्य है विकास, और हम विकास करके ही अपना फ्यूचर आगे भारतीय जनता पार्टी के जितने भी नगर सेवक है, कार्यकर्ता है, पदाधिकारी है, उनका मनोबल बढ़ाएंगे। शहर का साथ सबका विकास हमारा लक्ष्य है।
ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा.